Hi friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, अपनी लाइफ में मस्त होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज फिर आप लोग के लिए एक हाई रिक्वेस्टेड वीडियो लाई हूँ और आज के वीडियो में आप लोग के साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ जो आपकी full body को वाइट करेगा, ब्राइट करेगा, ठीक है, बेदाग बनाएगा, चमकदार बनाएगा, ठीक है, पूरे शरीर के रंग को आपको गोरा आप कह सकते हो। गोरा करने का मतलब होता है जितनी भी डेड स्किन होगी, मैल होगी, वो निकाल के आपकी स्किन को फेयर करेगा। आपकी स्किन की जो रंगत जा चुकी है, स्किन जो रूखी सी हो चुकी है, चमक नहीं है, छोटे छोटे दाने हैं, मैल जमा हो चुकी है, डेड स्किन जमा हो चुकी है और आप बॉडी वॉश साबुन लगा लगा करके और भी मैल उस पर जमा लिए हो तो वो निकल नहीं रही है। तो आज मैं आपको एक ऐसा स्क्रब बताऊंगी जो आपकी सारी मैल को निकालेगा। और क्या होता है, हमारी स्किन से जब मैल नहीं निकलती है और परत दर परत उस पर एक मोटी लेयर जमा हो जाती है और उसे हम कहते हैं डेड स्किन। वो निकलती नहीं है तो हमारी जो रंगत है वो भी दब जाती है, चमक भी डाउन हो जाती है। तो क्या होता है ना, हम अपने चेहरे पे बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं, अक्सर स्क्रब करते हैं, face pack लगाते हैं और full body को हम भूल जाते हैं। और इस वजह से जो हमारा शरीर का अंग होता है ना, फेस हमारा ग्लो करता है, चमकदार होता है और हाथ पैर काले दिखते हैं, तो वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। और बहुत सारी रिक्वेस्ट भी मुझे आई थी, दी प्लीज़ बताइए कि full body को हम कैसे वाइट करेंगे, ब्राइट करेंगे, कैसे रंगत उसकी निखारेंगे। तो मैंने सोचा इस टॉपिक पे मैं वीडियो बनाती हूँ। वैसे मैंने बहुत सारे वीडियो इस टॉपिक पे बनाए हैं, तो चलिए फटाफट देख लेते हैं आज की रेमेडी से बनाते कैसे हैं, ऐसे लगाते कैसे हैं। पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। और वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताती हूँ, ए टू जेड जो भी चीज़ें होती हैं वो सब कुछ मैं आपको बता देती हूँ कि आपको बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। और इससे पहले आप लोग से मैं एक रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगी, आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो और आपको मेरे वीडियो बहुत अच्छे लगते हैं तो please subscribe my channel, bell icon को भी प्रेस कर दिया करिए, जिससे मैं नया वीडियो कोई भी अपलोड करूँ ना उसका नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिलता रहे। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो बबीता राज के नाम से। वीडियो बहुत अच्छे लगे तो लाइक शेयर।
चलिए फ्रेंड्स बताते हैं सबसे पहले आपको क्या चाहिए। आपको चाहिए कॉफ़ी पाउडर। जी हाँ, जो आप कॉफ़ी पीते हो ना, ये आपकी पूरी रंगत को निखार के आपकी सारी डेड स्किन को निकाल देगा। तो एक बाउल लेना है और इसमें आपको लेना है 1 स्पून कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, हमारी स्किन से स्पॉट्स को हटाता है, हमारी स्किन को डीप क्लीन करता है, हर तरह के स्पॉट्स को हटाता है। स्किन टैन हो गई है, डल हो गई है या स्किन की कई सारी ऐसी प्रॉब्लम होती है जो कॉफ़ी पाउडर वो चुटकियों बजाते हुए दूर कर देता है। तो मैंने यहाँ पे लिया है 1 स्पून कॉफ़ी पाउडर और ये मैं बना रही हूँ अपने दोनों हाथों के लिए, ठीक है। full body के लिए आप बना रहे हो तो क्वांटिटी आप थोड़ा सा बढ़ाओगे, ठीक है। और ये जो स्क्रब है इसे आपको वीक में 3 बार करना है या 2 बार करना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं करना है, full body में करना है। इस स्क्रब को आप बना के स्टोर नहीं कर सकते हो, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या लेना है चलिए मैं फटाफट बता देती हूँ। इसके बाद आपको लेना है शुगर पाउडर, चीनी। जी हाँ, जो घर की चीनी होती है जिसकी हम चाय बनाते हैं या मिठाइयाँ बनाते हैं, हलवा बनाते हैं, उस चीनी को लेकर के आपको दरदरा पीस लेना है, ठीक है। फाइन पाउडर नहीं चाहिए, जैसे मैंने बनाया ना, हल्का दरदरा होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने जो शुगर पाउडर लिया है वो भी मैं लूँगी वन स्पून इक्वल लूँगी। जितना मैंने कॉफ़ी लिया है उतना ही मुझे शुगर पाउडर भी लेना है। शुगर हमारी स्किन को चमकदार बनाता है, ठीक है। मतलब जो चीनी होती है ना, स्किन को मॉइस्चराइज करती है और साथ ही स्किन को टाइट करती है और उस पर एक साइन सा लाती है, एक चमक लाती है हमारी त्वचा पे, और स्क्रब का बहुत अच्छा रोल निभाती है। जब आप ये स्क्रब करोगे तो आप वाकई कहोगे कि आपकी स्किन सॉफ्ट भी हुई है, स्मूथ भी हो गई है और साथ ही ब्राइट भी हो गई है। तो इसे मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद हमें जो यहाँ ऐड करना है वो लेंगे कोकोनट ऑयल। आप जो भी ऑयल अपने फेस पे, अपने बॉडी पे यूज़ करते हो, आप वो ऑयल ले सकते हो। कोकोनट ऑयल गर्मियों के लिए बेस्ट होता है, इसलिए मैं यही ले रही हूँ। आप ओरिजिनल कोकोनट ऑयल यूज़ करते हो तो आप वो ले सकते हो। मैं तो फेस पे भी यही यूज़ करती हूँ और बालों में भी यही यूज़ करती हूँ, full body पे भी यही यूज़ करती हूँ और मेरे बच्चे भी यही यूज़ करते हैं। तो मैं यही कोकोनट ऑयल ली हूँ। ये भी आपको लेना है एक बड़ा स्पून और एक हाफ स्पून, ठीक है। तो इसे डाल के आपको थोड़ा थोड़ा करके मिक्स कर लेना है। कोकोनट ऑयल में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं और इसमें जो विटामिन ई होता है वो त्वचा को मॉइस्चराइज करता है और साथ ही स्किन के हर प्रॉब्लम को दूर करता है। अगर आपको रैशेस हो गए हैं, छोटे-छोटे दाने निकल रहे हैं, खुजली हो रही है, दाग धब्बे हैं, मुहासों के हैं, तो ये सारी प्रॉब्लम को दूर करता है। तो आपको इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब बताते हैं यहाँ पे आपको क्या ऐड करना है, क्या चीज़ लेनी है। आपको लेना है हल्दी पाउडर। जी हाँ, कस्तूरी हल्दी है तो आप वो हल्दी ले सकते हो, या आप ले सकते हो गांठ वाली हल्दी ले सकते हो। किचन वाली हल्दी जो होती है हम खाने में यूज़ करते हैं, उसे अवॉइड कीजिएगा क्योंकि उसमें कलर मिक्स होता है और जब हम फेस पे या बॉडी पे लगाते हैं तो आपको ज़्यादा येलो दिखता होगा। इसके बाद हम यहाँ पे हम जो ऐड करेंगे वो लेंगे लेमन जूस। ये लेंगे हाफ स्पून लेंगे। अगर आपको नींबू सूट नहीं करता है तो आपको यहाँ टमाटो जूस लेना है या खीरे का जूस लेना है, खीरे का पानी लेना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं नींबू में विटामिन सी होता है जो स्किन को ब्राइट करता है, साथ ही दाग धब्बों को दूर करता है और इसमें फेनेस एजेंटा होता है, स्किन को नेचुरल तरीके से ब्लीच करता है। इसलिए मैं यहाँ पे नींबू ले रही हूँ जो तुरंत ही हमारे बॉडी पे, हमारी स्किन पे असर दिखाता है, हर तरह की स्पॉट्स को, मैल को, डेड स्किन को भी निकाल के बाहर कर देता है। और इसे आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ा सा मतलब वन स्पून या half spoon aloe vera gel भी ऐड कर सकते हो। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है, रसस होते हैं, तो आप एलोवेरा जेल भी ले सकते हो। ये आपको बहुत लिक्विड नहीं बनाना, थिक बनाना। आपने देखा होगा जो स्क्रब होता है थोड़ा थिक होता है, तो इस तरह आपको बनाना है। अगर आपको लगता है कि आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हो। मैं जब भी यूज़ करती हूँ मैं इतना थिक यूज़ करती हूँ, इतना गाढ़ा होता है तो बहुत अच्छे से असर करता है। तो चलिए लगा के दिखाते से लगाते कैसे है। तो सबसे पहले अपने हाथों को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा और सुबह नहाने के पहले आप लगा रहे हो तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि full body पे लगा रहे हो तो सुबह नहाने के पहले ही आपको लगाना है इसे। और इसे लेके जैसे आप स्क्रब करते हो थ्री मिनट तक आपको full body पे स्क्रब करना है। इससे आपकी सारी डेड सेल्स निकल जाएगी और आपकी स्किन पे जो मैल बैठी है वो भी निकल जाएगी, स्किन बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज हो जाती है। तो यहाँ देखिए मैं थ्री मिनट तक इसे स्क्रब कर रही हूँ। आपकी कोहनी बहुत ज़्यादा काली है तो एक बार इसे करके देखना, कोहनी पे बहुत ज़्यादा असर दिखाता है। जो भी आपके स्पॉट्स हैं ना, सॉरी, जो भी कोहनी या घुटने काले हो जाते हैं तो बहुत अच्छे से असर करता है। तो इसे करने के बाद इसे हटाते कैसे वो तो देखना बनता है ना, वो नहीं देखोगे तो फिर असर कैसे करे। और ये जो स्क्रब है इसे आप फेस पे भी कर सकते हो, बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं फेस पे, ठीक है। मैंने स्क्रब अभी दो दिन पहले किया था इसलिए मैं फेस पे करके आपको नहीं दिखा रही हूँ। अब यहाँ देखिए आपको लेना है कॉटन का कपड़ा, गीला करना है पानी से और यूँ जैसे मैं कर रही हूँ साफ़, ऐसे आपको साफ़ करना है। इस तरह आप साफ़ करके फिर आपको ठंडे ठंडे पानी से नहा लेना, मतलब बहुत ठंडा पानी ना हो, बस साबुन और बॉडी वॉश का यूज आपको बिल्कुल भी नहीं करना। तो चलिए अब बनाते हैं full body pack. जी हाँ, ये था स्क्रब। दूसरा स्टेप है full body pack. इसके लिए भी आपको लेना है कॉफ़ी, वन स्पून कॉफ़ी। आपने ये पैकेट ले लिया ना तो आपका पैक का भी काम करेगा, स्क्रब का भी काम करेगा। और ये पैक मैं फेस पे भी लगा के देखी, इसके रिजल्ट कितने इफ़ेक्ट देते हैं, कितना असरदार होता है। अब इसके बाद आपको जो ऐड करना है, चावल का आटा लेना है। घर में जो चावल होते हैं ना, जो राइस हम बनाते हैं ना, बस उसे ग्राइंडर में डाल के पीस के एक फ़ाइन सा पाउडर बना लेना है। अच्छा फ़ाइन पाउडर नहीं बन रहा तो छन्नी से छान छान के आप फ़ाइन पाउडर निकाल लीजिएगा, क्योंकि जो face pack हम यूज करेंगे वो स्क्रब जैसा नहीं होना चाहिए, फ़ाइन पाउडर होना चाहिए, ठीक है। आप मार्केट का भी चावल का आटा ले सकते हो। और इसमें बहुत सारे Skinwhitening प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। स्किन को टाइट करती है, ब्राइट करती है, लाइट करती है, तुरंत ही चेहरे पे असर दिखाती है, full body को भी फेयर कर देती है। जो रंगत आपकी दब गई है ना मैल से, डेड स्किन से, तो वो निखार देती है। मिक्स कर लिया। इसके बाद आपको जो लेना है, आपको लेना है ऑरेंज पील पाउडर। आपने घर में बना के स्टोर कर लिया है तो आपको वही लेना है, नहीं स्टोर किया है तो मार्केट का ले लेना है। ऑरेंज पील पाउडर हमारी रंगत को, हमारे कलर को फेयर करता है। तो फ्रेंड्स आप सब बहुत अच्छे से जानते हो ऑरेंज में बहुत सारा विटामिन सी होता है जो हमारी रंगत को निखारता है, हमारे कलर को फेयर करता है। तो आपको ये लेना है वन स्पून, ठीक है। घर का है तो भी चलेगा, मार्केट का है तो भी चलेगा। और इसके बाद आपको उसमें क्या ऐड करना है वो देखना तो बनता है ना। जी हाँ, <laughs> सोचते हुए कितनी बकवास मैं करती हूँ। आपको इसमें लेना है मिल्क, कोई सा भी मिल्क ले सकते हो क्योंकि full body पे यूज कर रहे हो आप। कच्चा दूध भी ले सकते हो, बॉयल दूध को ठंडा करके फ्रिज में रख के मलाई वाला भी ले सकते हो। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आपको मलाई तो लेना बनता है। इसमें थोड़ा सा मलाई ले लीजिएगा, थोड़ा सा बेसन ले लीजिएगा, और आप चाहो तो इसमें दही भी ऐड कर सकते हो। दूध की जगह पे दही ले सकते हो क्योंकि दूध और दही में लैक्टिक एसिड होता है जो स्किन को चमकदार बनाता है, स्किन को लाइट करता है, ब्राइट करता है, एक चमक लाता है, कलर को फेयर करता है। तो दूध आपको इतना डालना है ना, आप देख रहे हो मैं कैसे डाल रही हूँ ना, थोड़ा थोड़ा डाल के आपको मिक्स करना है, थोड़ा थोड़ा डाल के मिक्स कीजिएगा, एक बार में नहीं डालिएगा। और मिक्सिंग करने के बाद आप देखोगे आपका full body pack बन गया। और ये full body pack आपकी रंगत को निखार देगा अगर आपने वीक में से थ्री बार यूज किया full body पे, फेस पे।
ठीक है। फेस पे तो डेली नहीं यूज़ कीजिएगा, क्योंकि कॉफ़ी हम फेस पे डेली यूज़ करेंगे ना, बहुत ज़्यादा अति कर देंगे ना तो वो स्किन को प्रॉब्लम भी कर सकता है। किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा अति नहीं करनी चाहिए, तो आपको पता ही है ना। चलिए मैं लगा के दिखाती हूँ इसे लगाते कैसे। इससे पहले स्क्रब किया था और face pack जैसे आप लगाते हो फेस पे ना, हल्का सा मसाज करके इस तरह आपको लगा लेना है full body पे। और देखिए मैं लगा रही हूँ, full body पे लगा लीजिएगा, पैर पे लगा लीजिएगा, हाथ में लगा लीजिएगा, जहाँ भी चाहिए वहाँ लगा लीजिएगा। सुबह नहाने के पहले लगाइएगा, जैसे मैंने लगा लिया। अब ये देखो दोनों हाथों में मैंने लगा लिया। अब मुझे फेस पे लगाना है, क्योंकि face pack मैंने आज नहीं लगाया है। तो हल्का सा फेस पे मसाज करेंगे एक मिनट तक। मसाज करने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। face pack जब हम मसाज करके लगाते हैं तो हमारी स्किन तक जाता है और वो बहुत अच्छे से असर करता है। इसके बाद पूरे फेस पे इसे अप्लाई कर लेना है, ठीक है। जितना मेरा बचा है मैं उतना अप्लाई कर लेती हूँ और इसे सूखने देती हूँ। कम से कम पंद्रह मिनट तो लगेगा ही, और पंद्रह मिनट के बाद रिजल्ट क्या आते हैं वो तो आपके सामने ही आएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए पंद्रह मिनट हो गया है, तो आप चाहो तो हल्का सा मसाज करके जैसे उपटन हटाते हो उस तरह भी हटा सकते हो, या डायरेक्ट पानी से भी धुल सकते हो। तो फेस का मैं हल्का सा मसाज करके हटाती हूँ, हाथों का भी हल्का सा मसाज करके ठंडे ठंडे पानी से, मतलब नॉर्मल पानी से, बहुत ठंडे पानी से नहीं, नहा करके आती हूँ। सॉरी नहा करके नहीं, पहले क्लीन करके फिर आपको दिखाती हूँ ना, तो फिर आप कहोगे ना दीदी मेकअप करके बैठ गए हो, ठीक है। तो ये देखिए फेस पे एक चमक है, एक साइन है, ठीक है। हाथों में भी एक साइन, एक चमक आ गई है और आप लोग को मेरे ऊपर असर दिखता नहीं है, तो आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिए। आप अपने ऊपर करके देखो, फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। चलती हूँ, फिर मिलती हूँ आपको एक नए वीडियो के साथ। ओके।